हाथ पैर के तलवों में जलन को दूर करने के उपाय। दोस्तों, आज मैं आपके साथ एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम के बारे में डिस्कस करने वाला हूँ और यह जो प्रॉब्लम है दोस्तों, खासकर 30 से 35 साल के लोगों में ज्यादा देखने को मिलती है और वो है हाथ व पैरों के तलवों में जलन की प्रॉब्लम। वैसे तो ये प्रॉब्लम देखने में बहुत छोटी लगती है, लेकिन इसको इग्नोर करना बहुत बड़ी भूल साबित हो सकती है। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे हाथ पैर के तलवों में जलन क्यों होता है, इसका इलाज आप घर पर कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, हाथ पैर के तलवों में जलन के कारणों की बात की जाए तो अगर आपको डायबिटीज है या शरीर में विटामिन बी ट्वेल्व की कमी है तो पैरों में जलन हो सकती है, या फिर किडनी से संबंधित कोई प्रॉब्लम है तो भी आपके पैरों के तलवों में जलन होती है। इसके अलावा भी कई कारण हो सकते हैं, जैसे शरीर में ब्लड सर्कुलेशन का अच्छे से ना होना, नसें कमजोर होना, शरीर में टॉक्सिन्स जमा होना, दवाओं का side effect, vitamin B six का अधिक सेवन करने से और कीमोथेरेपी की दवा खाने से। अगर थायराइड हार्मोन का स्तर कम हो गया या फिर हाइपोथायराइडिज्म की समस्या हो तो भी पैरों के तलवों में जलन होने की समस्या हो सकती है। तो ये है दोस्तों कुछ कारण जिस वजह से हाथों में और पैरों के तलवों में जलन होने की समस्या देखी जाती है। तो चलिए जानते हैं इसका घर पर इलाज कैसे किया जाए, विटामिन बी ट्वेल्व की कमी कैसे कर सकते हो, या फिर ऐसा डाइट क्या लिया जाए जिससे पैरों के तलवों की जलन से आपको छुटकारा मिल जाए। तो वीडियो को ध्यान से अंत तक जरूर देखिएगा। तो सबसे पहला उपाय जो है, जिसके बारे में आयुर्वेदिक किताब अष्टांग हृदय में भी बताया गया है, वो है लौकी का इस्तेमाल। दोस्तों, लौकी की तासीर बहुत ठंडी होती है, इसको खाना तो है ही, साथ ही इसका जूस बनाकर पीना है या फिर इसकी सब्जी बनाकर खाइए। और इसके अलावा लौकी को काटकर उसके गोदे को पैरों के तलवों में कुछ देर घीसा करें। अगर आप इसे पैरों के तलवों में घिसेंगे तो पैरों के तलवों में जितनी भी गर्म सेक हैं वो निकल जाएंगे और आपको जलन से आराम मिल जाएगा। लेकिन इसके साथ साथ आपको लौकी का जूस भी पीना है, नहीं तो लौकी की सब्जी खानी है। दूसरा उपाय है दोस्तों, बर्फ वाला ठंडा पानी। आप एक टब में बर्फ वाला ठंडा पानी रखें और पैरों को कुछ देर तक डुबोएं इस पानी में और निकाल लें। यह प्रोसेस दिन में कई बार दोहराएं, इससे पैरों की जलन कम होने लग जाएगी। जलन को खत्म करने के लिए पैरों को पानी में ज्यादा देर तक भिगो कर ना रखें, नहीं तो इससे कई खतरनाक इफेक्ट भी सामने आ सकते हैं, है ना। इसके अलावा बर्फ के टुकड़ों को भी पैरों पर रखने से जलन दूर हो जाती है। आप पैरों के जलन को दूर करने के लिए मुल्तानी मिट्टी का लेप लगा सकते हैं, इससे भी तलवों के जलन दूर हो जाती है। या फिर आप पुदीने की पत्तियां हैं ना, उसे पीस लीजिएगा और पैरों के तलवों पे लेप की तरह लगा लीजिए। ये जो पुदीने की पत्तियां हैं सारा दर्द भी खींच लेगी और पैरों को ठंडक भी पहुंचाएगी।
इसके अलावा अगले उपाय की बात की जाए तो रात को जब भी आप सोएं तो नारियल के तेल से तलवों की मालिश किया करें, इससे भी आपको काफी आराम मिलेगा, क्योंकि नारियल के तेल जो है वो तासीर में बहुत ठंडी होती है। इससे पैरों की जलन दूर होती है, पैरों में बहुत अधिक ठंडक फील होगी। आपको जैसे मैंने बताया कि पैरों के तलवों में जलन की समस्या विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से भी हो सकती है, इसलिए आपको खान पान पर खास ध्यान रखना चाहिए। ऐसी स्थिति में जो लोग वेजिटेरियन हैं उन्हें दूध, चीज, पनीर, सोया मिल्क पीना चाहिए और जो नॉन वेजिटेरियन हैं वे लोग मछली और अंडे को डाइट में जरूर शामिल करें। इन सभी चीजों में विटामिन बी ट्वेल्व अच्छी मात्रा में होती है। इसके अलावा सुबह सुबह नंगे पैर आप हरी घास पर चला करें, इससे जलन की प्रॉब्लम दूर हो जाएगी और आपकी आंखों की रोशनी भी तेज हो जाएगी। चलिए अब जानते हैं कुछ ऐसी चीजों के बारे में जिसके सेवन से आप पैरों के तलुओं की जलन को दूर कर सकते हो। तो सबसे पहले मैंने आपको बताया था लौकी या फिर लौकी का जूस, ठीक है, इसे तो आपको डाइट में शामिल करते रहना है। हफ्ते में दो से तीन दिन लौकी जरूर खाया करें। इसके अलावा गोंद कतीरा के बारे में आपने सुना होगा। गोंद कतीरा दोस्तों तलों के जलन को दूर करने के लिए बहुत ही अच्छा होता है। तो आप एक चम्मच कतीरा को रात को सोने से पहले एक गिलास पानी में भिगो दें और सुबह कतीरा को बाहर निकाल लें और पानी को फेंक दें और इसमें मिश्री मिलाकर खा लिया करें। आप चाहें तो उबले हुए ठंडे दूध में भी कतीरा को घोलकर पी सकते हैं। इससे दोस्तों हाथों और पैरों की जलन दूर हो जाती है। लेकिन गोंद कतीरा की तासीर दोस्तों बहुत ज्यादा ठंडी होती है, तो ठंड के मौसम में इसका सेवन नहीं करना है। अगर आप इस बारिश के मौसम में सेवन करना चाहते हो तो लगातार 10 दिनों तक ही करें, इससे ज्यादा ना लें। इसके अलावा अगर आप गर्मी के मौसम में ले रहे हैं तो बेफिक्र होकर गोंद कतीरा का सेवन करें, इसके और भी बहुत से फायदे मिलते हैं। सौंफ को डाइट में शामिल करें किसी भी तरीके से। सौंफ शरीर में ठंडक देती है, हाथ पैर की जलन को दूर करने के लिए बहुत काम आती है। आप यहाँ पर बड़ी सौंफ या फिर छोटी सौंफ, किसी भी तरह का सौंफ का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप रोजाना खाना खाने के बाद सौंफ और धनिया दाल, धनिया दाल भी दोस्तों तासीर में ठंडी होती है, इन दोनों के मिश्रण का एक से डेढ़ चम्मच आपको खाना खाने के बाद खाना है और कुछ दिन लगातार खाने से आपको आराम मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों आप अपनी डाइट में ऐसी चीजें शामिल करें जिसकी तासीर ठंडी हो, जैसे गन्ने का रस, दही, अनार, लस्सी, खीरा, नींबू आदि। अगर घर के आसपास नारियल मिलता हो, हरा नारियल का पानी मिलता हो तो रोजाना पीजिए। और आप जब भी आप नारियल पानी लें तो उनको बोलिएगा मलाई वाला दीजिएगा। इसके अंदर जो सफेद मलाई होती है इसे भी आपको खाना है। ये पोषक तत्वों का खजाना होता है दोस्तों। अगर इसे लगातार खाएंगे तो पैरों के तलवों में जलन की समस्या हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। इसके साथ ही दोस्तों शरीर में पानी की कमी ना होने दें, पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं, क्योंकि डिहाइड्रेशन की वजह से भी तलवों में जलन हो सकती है। शरीर में फॉलिक एसिड, आयरन और कैल्शियम की कमी को दूर करने के लिए आप किशमिश जरूर खाइए।
आप किशमिश को रोजाना डाइट में शामिल कर लेंगे तो तलवों में जलन की समस्या से भी छुटकारा मिल जाएगी। शरीर में खून की कमी कभी भी नहीं होगी, आलस, थकान, कमजोरी नहीं आएगी और ब्लड सर्कुलेशन प्रॉपर बना रहेगा। आप किशमिश रेगुलर खाएंगे तो शरीर में रेड ब्लड सेल्स बनते रहेंगे, जिससे ब्लड सर्कुलेशन में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। शरीर के पूरे शरीर के हर एक अंग तक ऑक्सीजन सप्लाई अच्छे से हो पाएगा, जिससे आपको कभी भी दर्द और जलन की समस्या नहीं होगी। आपको सिर्फ 20 से 25 दाने किशमिश लेने हैं, इसे रात को एक गिलास पानी में भिगो देना है और सुबह खाली पेट पानी पीकर किशमिश को भी चबा चबा कर खा लेना है। इसके अलावा एक उपाय और बताता हूं दोस्तों, यहाँ पर ढेर सारे रेमेडी उपाय देखकर कंफ्यूज मत होइएगा, आपसे जो बन पड़े वो रेमेडी फॉलो कीजिएगा। यहाँ पर एक या दो या फिर आप तीन रेमेडी भी लगातार फॉलो कर सकते हैं, कोई नुकसान नहीं होगा क्योंकि सारी चीज़ें नेचुरल हैं। ठीक है, तो एक उपाय और आपको बताता हूँ जो बहुत ही इफेक्टिव है। आप खड़ा धनिया और सौंफ दोनों को बराबर मात्रा में लीजिएगा और इसे पीस लीजिएगा। आपको धनिया और सौंफ को भूनना नहीं है, ध्यान दीजिएगा, है ना। इसे पीसने के बाद रोजाना आधे चम्मच की मात्रा में सुबह सुबह खाली पेट एक कप पानी के साथ लेना है। सुबह खाली पेट ना ले सको तो कोई बात नहीं है, शाम को चार से पाँच बजे के आसपास या फिर दोपहर के खाना खाने के एक घंटे के बाद एक कप गुनगुने पानी के साथ धनिया और सौंफ के पाउडर को ले सकते हो। दोस्तों, इसके अलावा परहेज की बात की जाए तो जलन होने की स्थिति में आपको बहुत ज़्यादा तेल और मसालेदार खाने का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना है। हेल्दी डाइट रखना है और फिजिकल एक्टिविटी रखना है, जिससे बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से हो पाए। दोस्तों, जितने भी मैंने उपाय आपको बताए ये सभी बहुत ही इफेक्टिव हैं, आप अपने हिसाब से फॉलो कर सकते हैं। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया।